दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आज अपना इस्तीफा एलजी को सौंप दिया। वहीं जो नई बागडोर है वो आतिशी को जिम्मेदारी दी गई है, उनको सौंपा गया है। क्या कुछ भाजपा का इस पर कहना है? इस वक्त मेरे साथ बात करने के लिए दक्षिणी दिल्ली से भाजपा के सांसद रामवीर सिंह बिधूड़ी जी जुड़ गए हैं। सर, आतिशी जी को अब नाम उनका आ गया है, उनको जिम्मेदारी दी गई है, आप इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, आतिशी जी जिस लोकसभा क्षेत्र की मैं नुमाइंदगी करता हूँ उसी क्षेत्र से हैं, कालका जी से। मैं कालका जी से पार्लियामेंट का मेंबर हूँ। पहले तो मैं उनको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, उनको अपनी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ और ये विश्वास दिलाता हूँ कि विकास के कार्यों में उनको जहाँ भी हमारे सहयोग की आवश्यकता पड़ेगी हम उनको सहयोग करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि हमारे तजर्बे का वे फ़ायदा उठाएंगी। अभी तक उनके अपने कालकाजी विधानसभा क्षेत्र की स्थिति बहुत ख़राब है। मैं आतिशी जी को कहना चाहता हूँ, वो दिल्ली क्या संभालेंगी। आप मेरे साथ कालकाजी विधानसभा में चलिए। विधानसभा का चुनाव हुआ, ठीक है, वो कालकाजी से विजयी रही, लेकिन उसके बाद नगर निगम का चुनाव हुआ, आतिशी जी अपने सारे वार्ड हार गई। 3 वार्ड हैं उनके यहाँ। और अभी जब मुझे 2024 में लोकसभा का चुनाव लड़ने का सौभाग्य प्राप्त हुआ तो उनके विधानसभा क्षेत्र में वो तीनों वार्ड हार गई। और एक वार्ड तो ऐसा हारी है जो प्योरली डोमिनेटेड बाय झुग्गी झोपड़ी वाला। तो आतिशी जी अपनी विधानसभा को संभाल नहीं पा रही, वो दिल्ली को क्या संभालेंगी। और पिछले 1.5 सालों से जब से सिसोदिया जी जेल में थे, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में थे, तो आतिशी जी दिल्ली को चला रही थी। और जो दिल्ली की उन्होंने दुर्दशा की है, राजेंद्र नगर में बेसमेंट में पानी घुस जाए, छात्रों की मृत्यु हो जाए, थोड़ी सी बरसात हुई दिल्ली डूब गई। आज पूरी दिल्ली के अंदर आप चले जाइए, जब से नगर निगम में आम आदमी पार्टी की सत्ता आई है, कूड़े के ढेर लगे हुए हैं।
आतिशी जी जल बोर्ड की चेयरमैन हैं और उस विभाग की मंत्री भी हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आज उन्होंने जल बोर्ड को कंगाल बना दिया है। लोग बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। जो जल बोर्ड 600 करोड़ रुपए के मुनाफे में चल रहा था अरविंद केजरीवाल जी के मुख्यमंत्री बनने से पहले, क्या कारण है कि आज वह जल बोर्ड 73,000 करोड़ रुपए के घाटे में चल रहा है? हमारा सारा जो सीवरेज सिस्टम है वो पूरी तरह बर्बाद हुआ पड़ा है। कहीं नई सीवर लाइन डाली नहीं गई, कहीं डाली गई तो वो चालू नहीं हुई। तो आतिशी को बताना पड़ेगा, आखिर समय उनके पास बहुत कम है। वो इस कम समय में जो दिल्ली के सामने अनेक समस्याएं हैं, जो पूरी तरह से पिछले 10 सालों में आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली को बर्बाद कर दिया है। हमारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम पूरी तरह से कोलैप्स हो गया है, डीटीसी के पास बसें नहीं हैं।
सर, एक और सवाल पूछना चाहूँगी इसी के साथ में। भाजपा हम देख रहे हैं लगातार उनका जो सरनेम हुआ करता था मारलेना, उसको लेकर भी आक्रामक है। मनोज तिवारी जी सवाल उठा रहे हैं, वीरेंद्र सचदेवा जी सवाल उठा रहे हैं, मार्क्स और लेनिन से जोड़कर बनाया गया ये लगातार कहा जा रहा है। क्या कुछ आप इस पर कहें?
देखिए, मैं इस तरह के कोई सवाल उठाने वाला नहीं हूँ। मेरा 54 साल का राजनीतिक जीवन है, मैं मुद्दों पर बात करता हूँ। दिल्ली विधानसभा के अंदर भी मैंने 4.5 साल लीडर ऑफ अपोजिशन रहते हुए अपनी बात को बहुत ही विनम्रता से और बगैर कोई ऐसी बात किए कि किसी को बुरी लगे, अपनी भाषा को भी मैंने ठीक रखा और जो कुछ मेरे द्वारा मर्यादा में रह के अरविंद केजरीवाल जी के ऊपर, उनके मंत्रियों के ऊपर, उनकी सरकार हर मोर्चे पर विफल रही, जो भी मैंने आरोप लगाए, आप विधानसभा का रिकॉर्ड उठा कर देख लीजिए, अरविंद केजरीवाल जवाब नहीं दे पाए। ये जो शराब घोटाला है, ये तो रामवीर सिंह बिधूड़ी लेके आया था, मैंने ही उनको एक्सपोज किया था, मालूम ही नहीं था लोगों को। जब मैंने पहली बार विधानसभा में कहा कि भाई आप नॉन कन्फर्मिंग एरिया में शराब के ठेके नहीं खोल सकते, मास्टर प्लान आपको परमिट ही नहीं करता है, आपने कैसे खोल दिए? क्योंकि सैकड़ों करोड़ रुपया शराब के ठेकेदारों से ले लिया था।
यानी जो शराब का घोटाला जो आपने एक्सपोज किया उसका आज नतीजा ये हुआ कि मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना पड़ा और अब कार्यवाहक मुख्यमंत्री हैं, ये कहें।
नहीं, मैं ये नहीं कह सकता हूँ इस्तीफा देना पड़ा क्या उसके कारण रहे मैं उसमें जाना नहीं चाहता, लेकिन मैंने as a leader of opposition उनको आगाह किया कि आप इस नई एक्साइज पॉलिसी को वापस ले लीजिए। आपने शराब के ठेकेदारों का कमीशन 2% से बढ़ाकर 12% कर दिया है। दिल्ली में 20,000 करोड़ रुपए की शराब हर साल बेची जाती है, सीधे सीधे आपने उनको 2,000 करोड़ रुपए का फायदा पहुंचा दिया है। और नॉन कन्फर्मिंग एरिया में, रेजिडेंशियल एरिया में, रिहायशी क्षेत्रों में गली गली में शराब के ठेके खोलकर आप दिल्ली के युवाओं को बर्बाद मत करिए। मैंने तो हाउस में कहा, मैं आपसे हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहा हूं कि आप अपनी इस नई पॉलिसी को वापस ले लो। लेकिन केजरीवाल जी का ये कहना था नई शराब नीति बहुत अच्छी है, युवाओं को, महिलाओं को आसानी से शराब सुलभ हो जाएगी, ये वर्ल्ड क्लास एक्साइज पॉलिसी है, इससे हमारा रेवेन्यू बढ़ जाएगा। रेवेन्यू तो बढ़ा नहीं, 3,000 करोड़ रुपए का हमको घाटा हुआ। और वर्ल्ड क्लास एक्साइज पॉलिसी अगर थी तो फिर उसको वापस क्यों लिया?
सर, आतिशी आज जब मीडिया को संबोधित कर रही थी, मुख्यमंत्री की जब उन्हें जिम्मेदारी दे दी गई तो उनका कहना था कि केजरीवाल जी इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं पूरे दुनिया के लोकतंत्र में जो शायद इतनी आसानी से अपनी कुर्सी छोड़ कर चले गए।
देखिए, आप एक बात को समझ लीजिए, आतिशी जी को अरविंद केजरीवाल जी ने मुख्यमंत्री क्यों बनाया है, आप उसका कारण समझ लीजिए। जितने कॉन्फिडेंस के साथ आतिशी झूठ बोलती है और हमारे ऊपर आरोप लगाती है, और किस तरह से वो अरविंद केजरीवाल की तुलना कभी भगवान राम से, कभी शहीद आजम भगत सिंह से करती है, तो ऐसी चीजें और ऐसी बातें अरविंद केजरीवाल जी को बहुत पसंद आती हैं। मैं पूछना चाहता हूं आतिशी से, मुझे वो एक काम बता दे। 1.5 साल से सबसे ज्यादा विभाग उनके पास है, पूरा दिल्ली उन्होंने बर्बाद कर दिया। आज मैं मंगोलपुरी गया था, दिल्ली का ऑनरेबल एलजी ने आज वहाँ जिन किसानों की ज़मीन एक्वायर हो जाती है उनको ऑल्टरनेटिव रेजिडेंशियल प्लॉट्स मिले, किसान की मृत्यु हो जाती है तो उनके वारिसों को नाम पर ज़मीन का म्यूटेशन नहीं हो रहा, आज वो घोषणा भी उन्होंने कर दी।
लेकिन क्या सर यही कारण है कि उन्हें डमी सीएम बोल रहे हैं आप लोग?
मैं कह रहा हूं कि अरविंद केजरीवाल जी को ऐसे लोग बहुत अच्छे लगते हैं जो उनकी तुलना भगवान राम और शहीद आजम भगत सिंह से करें, और सुबह से लेकर शाम तक एक के बाद एक पूरे कॉन्फिडेंस के साथ झूठ बोले, लोग उनकी बात का विश्वास भी कर लें। हिटलर एक ही बात कहते थे कि एक झूठ को 100 बार बोलो, लोग सच मान लेंगे।
तो आप केजरीवाल की तुलना हिटलर से कर रहे हैं?
नहीं, मैं तुलना नहीं कर रहा हूं, मैं हिटलर ऐसा कहते थे, तो आम आदमी पार्टी जो है उसी रास्ते पर चल रही है। मुझे एक काम बता दें वो आपके चैनल पर आ जाए, आतिशी आ जाए, मुझे आप बुला लीजिए, मैं उनको चुनौती देता हूं।
ये आप कैमरे पर चुनौती दे रहे हैं, प्लस कंपैरिजन भी आप कर रहे हैं कि हिटलर जिस तरह से अपनी तारीफ पसंद करते थे वैसे ही केजरीवाल पसंद करते हैं।
मैं दे रहा हूं, मैं उनको चुनौती दे रहा हूं, वो जब चाहे आपके चैनल पर आ जाएं, वो बताएं कि पिछले 10 वर्षों में अरविंद केजरीवाल जी ने दिल्ली को क्या दिया है और पिछले 1.5 साल से दिल्ली को आतिशी जी रूल कर रही थी, उन्होंने ऐसा कौन सा काम किया है कि आने वाली पीढ़ियां उनको याद रखेंगी। मैं आपको अनेक उदाहरण दे सकता हूं कि दिल्ली के विकास के लिए प्रधानमंत्री जी का जो योगदान रहा है, मैं एक नहीं आपको एक दर्जन उदाहरण दे सकता हूं। आज दिल्ली के चारों तरफ एयरफील्ड रोड बनी है, 60,000 ट्रक्स दिल्ली में आते थे, उनकी एंट्री बैन हो गई। आज दुनिया का सबसे बड़ा इको पार्क बदरपुर में 885 एकड़ ज़मीन पर बनाया जा रहा है। अनेक फ्लाईओवर्स बनाए गए, तीसरा रिंग रोड बनाया जा रहा है, 26 उस फ्लाईओवर्स हैं, 18 अंडर पासेज हैं, एक 1.5 किलोमीटर लंबी टनल बनाई है प्रगति मैदान के साथ। यशोभूमि में कितना बड़ा कन्वेंशन सेंटर बनाया है, प्रगति मैदान में कितना बड़ा कन्वेंशन सेंटर बनाया है, पुलिस वार मेमोरियल बनाया है, पुलिस हेडक्वार्टर बनाया है, कर्तव्य पथ बनाया है। आप जाइए द्वारका में वंदना पार्क बनाया है 140 एकड़ ज़मीन में। मैं एक नहीं एक दर्जन उदाहरण दे सकता हूं कि मोदी जी ने दिल्ली को एक से एक शानदार तोहफा दिया है।
सर, एक
अरविंद केजरीवाल बता दें कि उन्होंने कोई फ्लाईओवर बनाया हो, कोई हॉस्पिटल बनाया हो, कोई नया स्कूल खोला हो, कोई उन्होंने नया कॉलेज खोला हो। और आज दिल्ली दुनिया की सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी।
चुनौती आप सिर्फ केजरीवाल जी को दे रहे हैं या आतिशी जी को भी दे रहे हैं?
नहीं, मैं तो अब क्योंकि आतिशी जी के पास कमांड है तो मैं आतिशी जी से उनके पिछले 10 साल की जो परफॉर्मेंस रही है उस पर भी चर्चा करना चाहूँगा। हमने क्या दिया है दिल्ली को, उस पर भी चर्चा करना चाहूँगा।
इसके अलावा एक और सवाल पूछना चाहूंगी सर, सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल जो बुलडोजर एक्शन है उस पर अक्टूबर तक रोक लगा दी है। बुलडोजर एक्शन हम देख ही रहे थे पूरे देश में, अलग अलग राज्यों में चल रहा था, खासतौर पर यूपी पर का उसमें जिक्र आता था। क्या कुछ आप कहेंगे इस पर?
देखिए, इसका मतलब ये हो गया है कि देश में कोई भी आदमी यदि सड़क के ऊपर भी निर्माण कर लेगा,
नहीं, वो एक्सेप्शन सुप्रीम कोर्ट ने भी दिया है कि अगर सड़क पर अवैध निर्माण है तो ऐसे में बख्शा नहीं जाएगा।
यदि सरकारी जमीन पर अवैध निर्माण होगा तो बुलडोजर चलेगा, या सुप्रीम कोर्ट क्लेरिफाई करे। और अभी तक उत्तर प्रदेश में यदि बुलडोजर चला है तो अवैध निर्माण पे चला है, बाकायदा कार्रवाई की गई है, नोटिस दिया गया है, उनसे सवाल किया गया है।
कहीं ना कहीं कुछ गलत हो रहा था, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को भी इसमें एक स्पष्ट आदेश देना पड़ा।
नहीं, मैं बता रहा हूं ना आपको, सुप्रीम कोर्ट जो है, यदि मान लो किसी का घर लीगल बना हुआ है, उनकी अपनी निजी जमीन के ऊपर बना हुआ है, यदि वहां कोई सरकार बुलडोजर चलाती है तो सुप्रीम कोर्ट को पूरा अधिकार है। और यदि कोई सरकारी जमीन के ऊपर अवैध निर्माण कर लेगा तो फिर किसी सरकार को कोई भी कार्रवाई करने से रोक नहीं सकता। लेकिन उनको जो भी उसके लिए फॉर्मेलिटीज पूरी करनी होंगी वो करनी चाहिए, नोटिस देना चाहिए, उनसे जवाब मांगना चाहिए। तो जब वो जवाब दे दें और उसके बाद भी लगता है सरकार संतुष्ट नहीं है तो फिर कार्रवाई करने के लिए सरकार स्वतंत्र है।
आखिरी सवाल सर, दोबारा से रवनीत सिंह बिट्टू जी को लेकर सवाल पूछूंगी। मैंने कल भी आपसे इस बारे में बात की थी। रवनीत सिंह बिट्टू जी ने पहले आतंकवादी बोला Rahul Gandhi को और अब उन्होंने बोल दिया कि Rahul Gandhi पप्पू थे, पप्पू रहेंगे। आखिर ऐसी बातें क्यों की जा रही हैं?
देखिए जी, बिट्टू जी क्या कह रहे हैं, अब मैडम मैं तो बिट्टू जी का प्रवक्ता नहीं हूँ,
आतंकवादी जब वो बोल रहे थे तो वो कहीं ना कहीं आपने समर्थन किया था कि उनको ज़रूर ऐसे कुछ फैक्ट्स मिले होंगे।
लेकिन मैंने समर्थन नहीं किया। मैंने ये कहा था क्योंकि वो भारत सरकार में मंत्री हैं, संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे हुए हैं, जरूर उनके पास कोई जानकारी होगी। उस जानकारी के आधार पर शायद उन्होंने कोई ऐसी बात कही हो। तो अब इस मामले में विस्तार से तो बिट्टू जी ही बता सकते हैं और आपको पूरा अधिकार है बिट्टू जी से पूछने का कि बिट्टू जी बताइए, आपने आतंकवादी यदि उनको कहा है तो उसके लिए आप सबूत पेश करिए।
आप ही की पार्टी के हैं क्योंकि बिट्टू जी केंद्रीय मंत्री भी हैं और एक सांसद के लिए इस तरह की भाषा जो इस्तेमाल हो रही है, क्या पद की गरिमा रखनी चाहिए?
देखिए, हमारी पार्टी का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है और विशेष तौर पर देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री Narendra Modi जी, वो हमेशा हम सभी को, चाहे वो एमपीज हों, चाहे वो पार्टी के कार्यकर्ता हों, वरिष्ठ कार्यकर्ता हों, उनको हमेशा एक ही सीख देते रहते हैं कि भाषा ठीक होनी चाहिए, कुछ ऐसा मत बोलिए जिसका नुकसान पार्टी को भी हो और खामखा विपक्ष को कोई ना कोई हमारे सामने सवाल खड़ा करने की उनको कोई हथियार मिल जाए। तो हमेशा मोदी जी हल्की बातों को पसंद करते नहीं हैं। हाँ, वो पार्टी के जो भी हमारे प्रवक्ता हैं उनको पूरी छूट है, यदि अपोजिशन की ओर से कोई गलत आरोप लगाया, ठोक कर उसको जवाब दे। मोदी जी की सरकार की जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस है उसके बारे में मीडिया के सामने खुलकर बोलें और बोलते हैं, लेकिन भाषा पर हमारा कहीं ना कहीं हमें संयम भी बना के रखना चाहिए और उसके ऊपर हमें कंट्रोल रखना चाहिए।
बहुत शुक्रिया ABP news से बात करने के लिए। सांसद रामवीर सिंह बिधूड़ी जी, साफ तौर पर सीधी चुनौती उन्होंने ABP news के कैमरा पर दी है आतिशी जी को। उनका कहना है कि जो 10 साल का कार्यकाल रहा है आम आदमी पार्टी का, उसमें क्या कुछ काम हुए वो ज़रूर गिनाएं आतिशी जी। जो उनका कार्यकाल इस दौरान रहा है जब तक कि अरविंद केजरीवाल जेल में थे, उन कामों को वो गिनाएं। उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी से आती हैं आतिशी जी भी जहाँ पर रामवीर सिंह बिधूड़ी जी सांसद हैं। जाहिर तौर पर एक फेस ऑफ चैलेंज के लिए भी उन्होंने आतिशी को न्योता दिया है। कैमरामैन चंद्रदेव के साथ Ajatika Singh, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.